नई सरकार है तो सब नई ही साब से चलेगा आज ये बताते हुए गौरों हो रहा है कि ऐसे आउसर में यहां बेंदरी में दो साल का बोनस बितरन का समारू रखा गया था जिसमें 12 लाग से ज़्यादा किसानों को दो साल 14-15-16 में जो बोनस किरासी उनको नहीं मिली थी एक साथ उनके अकाउंट में यहां से ट्रासफर किये हैं और कई किसानों से हमारी टेलिफोनिक बात भी हुई है वो लोग बहुत खूस हैं उनको लगता था कि पैसा कभी नहीं मिलेगा लेकिन आज उनको अचानक मिल र रही है कि धान खरीदी का समय बढ़ाए जाए अगर जरूत पड़ेगा तो निश्चित रूप से धान खरीदी का समय बढ़ाएंगे